हेलो पेरे बच्चों कैसे हैं आप आज कल हम कर रहे हैं बहुत इंपोर्टन सीरीज जो कि नीट, I.A.T.J.E. के लिए बहुत अधिक बहुत बहुत पूर्ट पूर्ण है पहले हम काफी बार चर्चा कर चुके हैं इस चीरूज में और इसी कड़ी में आज हम कर रहे हैं कलास 11 में चेप्टर नमबर 11 के अत्रिकत अभ्यासों को तो आप अच्छे से इन अभ्यासों को जरूर कीजेगा हमने जब इस चेप्टर की थियोरी आपको कराई थी तो उस समय कुष्टर नमबर 14 तक आपको हम करवा चुके थे नुमेरिकल आज वही से आगे हम आगे शुरू कर रहे हैं जो बच्चे वे हमारे जितने नुमेरिकल हैं उनको करेंगे तो इसी कड़ी में हम सबसे पहले ले रहे हैं कुष्टर नमबर 15 जो की इस परकार से है इसके अंसर कुछ समनने गैसो के अक्ष पर मोलर विशिष्ट उश्मा धारिताओं के प्रिक्षण नीचे दिये गए हैं और इसमें कौन-कौन से दिये गए हैं हाइडोजन, नाइडोजन, आक्सिजन, नाइट्रिक उकसाइड, कारबन मोनोउकसाइड तता कलोरीन लगबख सबके जो मान हैं वो 4.87 से 5.01 के लगबख है 4.87 से कहां तक है 5.01 तक और ये कौन-कौन से हाइडोजन है और यहाँ पर है कारबन मोनोउकसाइड यह इस तरीग यसे हैं गैसे यह और यह सारी गैसे कौनसी हैं डिक परमाणूक गैसे हैं तो क्या प्रेशन कहा है, साथ मैं कलोरीन का भी इनू ने दे दिया ज कलोरीन का इनू ने दिया है, यह 6.17 और यह हमें कहा देरी कि विसष्ट उश्माएं तो आगे क्या कह रहा है इन गैसों की मापी गई मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता हैं एक परमाणुक गैस की मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता उसे सुस्पष्ट रूप से भिनना है प्रतिकात्मक रूप से किसी एक परमाणुक गैस की मोलर विशिष उश्मा होती है 2.92 2.92 सहत में इसका मातरख है कैलोरी पर मोल कैल्विन इतना इसका मातरख है इस अंतर का सपस्टी करण कीजिए क्लोरीन के कुछ अधिक मान शेश की अपिक्षा होने से आप क्या निसकर्श निकालते हैं तो देखें यहां हमें 2 बाते बतानी है पहली बात तो यहां कि यह द्विक परमानुक जो गैसे हैं वह इन एक परमानुक गैसे हैं यह सब हैं द्वि परमानुक गैसे हैं इन सब की क्या है मोलर विशिष उश्मा धारिता मोलर विशिष उश्मा धारिता यह है और यह हमारे पास क्या है यह है एक परमानुक की किसकी है यह है एक परमानु एक परमानुक की जो एक परमानुक वाले अनु होते हैं यह दूइफ परमानुक गैसे यानि कि जिसके हम कह सकते हैं एक अनु में दो परमानु हो परमानुक कैसे होगी जिसके हम कह सकते हैं कि एक अनु में एक ही परमानु हो वो एक परमानुक कैसे हो गई अब बात आ रही है कि यह पूछ रहा है कि इनका जो विशिष्ट मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता है वो 4.8 एक से लेके 5.01 के बीच में होती है जो लगभग आपस में बराबर है जबकि क्लोरीन की इनसे काफी ज़्यादा होती है 6.17 के लगभग होती है इनके तूलना में जो एक परमानुक जो गईसों की विशिष्ट उश्मा धारीता जो होती है वो 2.92 केलोरी पर मोल केल्विन होती है तो इसमें हमें अंतर बताना है देखिए में बात यह है कि पहले आपको यह पता होना चाहिए कि मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता क्या होती है किसी भी गैस के एक मोल का ताप एक डिग्री सेंटी ग्रेड बढ़ाने के लिए जो आवशक उश्मा की आवशकता होती है उसी हम क्या कह देते हैं उस गैस की मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता एक बार दोबारे रिपीट कर रहा हूँ आप चाहिए तो इसे लिख सकते हैं मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता का अर्थ है कि किसी गैस के एक मोल का ताप एक मोल गैस का ताप एक डिग्री सेंटीगेड बढ़ाने के लिए आप शक उश्मा की मातरा को ही उस गैस की मोलर विशिष्ट उश्मा धारीता कहते है तो डेफिनिशन के लिएर होगी अब बात आती है कि एक परमानुक जितनी भी गैसे हैं उनकी मोलर विशिष्ट उसमा धारीताओं का मान लगबग 2.92 कैलोरी पर मोल कैल्विन के बराबर होता है जबकि दूई परमानुक गैसों का मान इसका तो 2.92 एवरेज वैल्यू इतनी है जबकि इसका जो मान है वो 4.87 से 5.01 के बीच में है इतना अंतर क्यों है देखे अंतर इसलिए है कि हमने वहाँ पर आपको बताया था स्वतंतरता की कोटियां अब स्वतंतरता की कोटियों में आपको ये बात समझाई थी कि कोई भी जो गैस होती है उसके अंउ कितनी परकार की गती कर सकते है तो जो एक परमानुक गैसे होती है जितने भी गैसों में एक अंउ में एक परमानु होता है इन एक परमानों गैसों में केवल एक परकार की गती होती जिसे हम कहते हैं इस्थानांतरित गती इस्थानांतरित गती इसका अर्थ है कि इन परमानों की केवल एक गती है इन अन्वों की केवल एक परकार की गती है इसलिए हम कह सकते हैं कि यहां कम उश्मा ग्रहन करते हैं और ताप जल्दी से एक डिगर सेंटिकर बढ़ा लेते हैं और थार्थ यदि इनको इतनी उश्मा दे दी जाए तो उनका ताप एक डिगरी कल्विन बढ़ जाएगा तो यह बात हमें समझे माती है अब समझे यह दृग परमानू गैसे कौन सी होती है यह दृग परमानू गैसों की जो हम कहते हैं इनमें यह दृग परमानू गैसे है इनकी खास बात क्या होती है इनमें दो परकार की गती होती है इनके अणों में एक होती इस्थाना अंतरित और दूसरी होती घूर्णी गती घूर्णी गती इसका अर्थ ये हुआ कि इनको अपना गैस काताप एक डिग्री सिंटिग्र बढ़ाने के लिए अधिक उश्मा क्या शक्ता होगे क्यों होगे अधिक उश्मा क्या शक्ता क्योंकि वहाँ उश्मा दो रूपों में परिवर्थी थो रही है एक स्थानांतिर्थ उड़जा के रूप में परिवर्थी थो रही है लेकि घूर्णी गती उड़जा के रूप में परिवर्थी थो रही है जबकि एक परमाणू गैस में केवल एक परकार की गती के रूप में उड़ जा का प्रियोग हो रहा था इसलिए हम कह सकते हैं कि इनको उश्मा के अधिक आवशकता होती है दुख परमाणू गैस वालों को अब एक शक्रित एक परमाणू गैस को अब यहां पर एक और प्रशन उसने पूछा है कि जो क्लोरीन है वह एक दुख परमाणू गैस है लेकिन उसकी मोलर विशिश उश्मा धारिता इन गैसों के तुलना में बाकी दुख परमाणू गैसों के तुलना में काफी जादा है इस अंतर क्यों है इसका अंतर भी इस परकार से है कि जो सामान्यतों दुख परमाणू गैसे होती है उनमें दो परकार की गती होती है इस्थनांत्रित गती है और घूनन गती जबकि क्लोरीन में एक और परकार की गती होगी यहाँ दोनों गती हैं तो होंगी होंगी इसमें इसमें एक और परकार की गती होती है जिसें कहते हैं कमपनिक गती है इसका आर्थ है इसके अनू क्या करता है वाइब्रेट करता है कमपन मी करते है तो जहाँ एक परमाणू गैस में एक परकार की गती होती है दूइक परमाणू गैसों में सामाने तो दो परकार की गती होती है वहीं क्लोरीन में दूइक परमाणू गैस होने के बाद भी उसके अणू तीन परकार की गती करते हैं इसलिए इसकी मोलर विशिष्ट उश्माधारिता क्या है ज्यादा होती है अब एक शरकित अन्यक है तो इसे इस परकार से समझेंगे हमारा नेक्स कोश्चन है कोश्चन नमबर 16 जो की इस परकार से है इसके अंसार CO2 के PT प्रावस्था आरिक पर आधारित निमलिखित प्रश्णों के उत्तर दीजिए तो देखें यहाँ पर हमने CO2 का प्रावस्था आरिक बना रखा है PT आरिक जिसे कहते हैं प्रावस्था आरिक या PT आरिक क्या चीज है प्रावस्था का अर्थ होता है अवस्था परिवर्तन यदि यह C2 का प्रावस्था वक्र है तो इसका अर्थ है कि यह CO2 की कारवंडा एकसाइड की ठोस द्रव तथा गैस अवस्थाओं में परिवर्तन क प्रदिश्यत कर रहा है और यहाँ वक्र होता है यह हमार पास P यानि की दाप जो की ATM यानि की यहाँ किसमे atmospheric pressure में जिसे यू मंडली दाप गहते हैं उसके बदों में हैं और दूसरा जो हमारा यह ताप है T एक सक्ष पर यहाँ प्रदिश्यत कर हुआ है degree centigrade के रूप में तो अब CO2 के इस वक्र को मोटा मोटा पहले समझ लेते हैं फिर इन questions के answer देंगे इसके अंशार जब हम CO2 का यह दिमान 0 degree centigrade से भी बहुत कम यह minus 88 और 1 degree centigrade पर तो यहाँ वक्र है तो यह जो वक्र है मान लेते हैं इनके नाम ले लेते हैं यह O है यह वाला बिंदू हम A ले लेते हैं यह वाला बिंदू B ले लेते हैं यह C ले लेते हैं तो देखे ओ ए प्रदश्चित करता है कि इस वक्र के इधर का हिस्सा ठोस है और इधर का हिस्सा वाश्प इसका अर्थ है इस पर इस्तित विभिन बिंदू जो है वहाँ दो अवस्थाओं पर इस्तित है यानि कि दो सामय अवस्थाओं पर है यदि यहाँ पर यदि कोई एक बिंदू ले लू यहाँ पर कोई बिंदू ले लू यहाँ बिंदू जिस पर की atmospheric pressure यानि की दाब का मान 1 है तथा ताब का मान minus 78.5 degrees centigrade है इसका अर्थ है कि इस दाब तथा ताब पर यह CO2 दो अवस्थाओं में समय रूप से इस्थी थे ठोस अवस्था में तथा वाशप अवस्था में अब यदि थोड़ा सा आप दाब या ताब परिवर्थित करेंगे तो क्या होगा आप यह गैस जा तो ठोस में परिवर्थित हो जाएगी या वाश में परिवर्थित होगी इस बात पर डिपेंट करता है कि आप क्या चीच कितना परिवर्थित कर रहे हैं फिर हम बात करते हैं वक्र O से लेके B तक के O से लेके B तक वक्र के इधर के और देखें तो ये ठोस अवस्ता है और इससे इधर के और देखें तो ये बीच की द्रहव अवस्ता आ जाती है इसका आर्थ है कि इसपर जो विभिनी बिंडू होंगे A, B के बीच में ए भी रेखा पर वकर पर जितने भी बिंदू होंगे वो दो Hz, हम कह सकते हैं अवस्थाओं की सामें बिंदू को सामें अवस्थाओं को परता करेंगे इससे इधर आएंगे तो ठोस इससे इधर आएंगे तो वो द्रव میں परिवर्थित हो जाएगे कौन सी? CO2 ये उडधो, पारतन, वक्र को प्रदिशित कर रहा है। ये अ बी, गलनांक वक्र है। गलनांक है। और तिसरा ये एसी, ये क्वथनांक वक्र है। क्यूंब मैंने इनको कहा, ओसे लेके ए तक की दो इस्तितिय हैं। तोस redeity or washpa, यानि की या तो ठोस में रहगा या wash yeah तो ठोस से वाशवaha में परिवश्प में परिवश्प में परिवश्प होगा उर्धव पार्तन का गुण कहते है, इसलिए यह वकर उर्धव पार्तन का है अब यह दूसरा वकर है, A B इसके इधर की और ठोसे इधर की और द्रव इसका अर्थ है कि यदि या तो पदार्थ ठोस वस्था में रहेगा या द्रव वस्था में रहेगा तो यह लाइन बताती है कि इसके इधर की और आएगा तो पदार्थ ठोस से द्रव में परिवर्थित होगा और उसको हम क्या कहते हैं गल्लनांक कहते हैं इस घटना को यदि ठोस द्रव में परिवर्थित हो तीसरी हमने लिए AC ये हमारा इधर की और द्रव है और इधर की और क्या है वाश्प इसका अर्थ है कि यह जो AC लाइन है यह क्वथनांग को प्रदिश्यत कर रही है इसका अर्थ है कि द्रव को यदि हम गरम करते हैं तो गरम करते हैं यदि गैस अवस्था में परिवर्थित हो जाता है तो वही हमारा क्या होता है क्वथनांग बिंदू होता है और इसमें मैंने बताया आपको कि जो A बिंदू है, इसे हम त्रिक बिंदू कहते हैं, इसको त्रिक इसलिए कहते हैं, क्योंकि इस बिंदू पर CO2 की कार्बंडा एक सड़ का है, ये CO2 तीन सामय वस्थाओं में रहता है, तीन सामय वस्था हैं कौन सी? इस बिंदू के इधर क और वाश्व है और वो आगे चले जाए तो द्रव अवस्ता है तो यह त्रिक बिंदू कहलाता है अब पहला प्रशन ए पार देखते हैं किस ताप वदाप पर CO2 की ठोस द्रव वाश्व प्रावस्ता है सामय में सहव वर्ती रहती है किस ताप तथा दाप पर तो हमें बताना है ए पार्ट में वह ताप और दाप यह दो चीजे हमें बतानी है तो देखिए यह हमारी वो थी जिसमें फोस वस्ता भी है वाश्व प्राव भी है तो इसमें ताप कितना है माइनस 56.6 डिग्री सेंटीग्रेट माइनस 56.6 डिग्री सेंटीग्रेट और इसी बिंदू पर इधर के और चलें तो दाप कितना है पांच दशमलो एक एक पांच दशमलो एक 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 एटमसफेरिक प्रिशर यानिकि वाईयो मर्ली दाप तो इस पर सियो टू ठोस दरव तीनों वस्ताओं में रहेंगी गय ने का था यह जो एबी वक्र है यह गलनांक वक्र है यहां से लेके यहां तक का अब इसमें किसके परिवरतन की क्या कह रहा है बात यह कह रहा है गलनांक दाब में कमी का प्रभाव बी पार्ट में हमें अध्यान करना है दाब में कमी का प्रभाव अब सबसे पहले एबी व और ताप क्या होगा, हम नीचे चले जाएं, तो ताप हमारा ये नियत हो गया, अब यदि हम ताप को नियत रख करके, ध्यान दीजेगे मेरी बात को, ताप हमारा इतना ही है, ताप को नियत रख करके, यदि दाब को घटाते हैं, दाब को क्या कर रहें, घटा रहें, इसका अर्थ यह हुआ कि इस बिंदू का जो ताप था वो तो यह था और इस बिंदू का ताप क्या होगा नीचे लाइन मिलाई इस बिंदू पर आ गया यह वाला ताप ज्यादा यह वाला ताप कम है इसका अर्थ यह हुआ कि यदि दाब घटाएंगे तो कौथनांक पहले ह पर गल नांक घट जाता है घट जाता है घट जाता है मतलब कम ताप पर ही पदार्थ क्या हो जाएगा गल जाएगा जैसे बरफ होती है गरफ को गरम करते हैं तो वो क्या होती है ठोस से द्रव में परिवर्थित होती है वही उसका गलनांग बिंदू होता है तो यदि दाब आप कम करेंगे तो कम ताप पर ही CO2 क्या होगी द्रव उस्ता में परिवर्टित हो जाएगी सेकिन बात है हमें करना है क्वथनांग का भी अध्यान तो क्वथनांग का कौन सा वक्र है A, C, N की A से लेके C तक अब इसमें हमने फिर से यहाँ पर एक बिंदू ले लिया अब इस बिंदू पर दाब कितना था यह अर्ताप कितना था यह तो अब यदि मैं दाब को घटाऊं इस दाब को कम कर दूँ यहाँ की वज़ाए यहाँ ले आऊ इस बिंदू पर ले आऊ तो इस बिंदू पर आप देखेंगे ताप फिर से क्या हो गया कम तो है तो कोथनांक वाले रेखा है न तो इसका अर्थ है कि यदि आप दाब घटाएंगे तो कोथनांक भी घट जाएगा तो साथ में क्या लिखते हैं तो मुझे लगता है आपको इस पस्ट हो गया होगा अगला हमारा आता है C-part CO2 के लिए क्रांतिक ताप तथा दाब क्या है इनका क्या महत्त है तो सी हमारा है क्रांतिक ताप वदाब। ये बताने हैं क्रांतिक ताप का अर्थ होता है जैसे हम जल है हमारे पास जल को यदि गरम करते जाएं धरमामेटर लगाकर कि तो एक ऐसी स्थिति आती है कि अब दरव का ताप उस ताप से अधिक नहीं पहुंच पाता तो वहां हमारा क्या कहलाता है क्वाथनांग बिंदू कहलाता है ठीक इसी परकार से गैसों को भी यदि गर्म करते जाएं तो जैसे ध्रव को गर्म करने पर वो वाश्म में परिवर्थित हो जाता है उसी परकार हम कह सकते हैं कि जैसा इन्होंने का क्रांतिक तापवदाब CO2 के हमे को निकालने है इसका अर्थ है कि हम CO2 को मानलोग गय सवस्था से द्रव ववस्था में परिवर्चित कर रहे हैं तो कौन से क्रांतिक तापवदाब होंगे इस वक्र में सबसे ये वाला बिंदू देखिए आप ये वाला बिंदू है C बिंदू यहाँ बिंदू इस बात को प्रदेशित करता है क्योंकि यहाँ पर जाकर के समापत हो रहा है इसका अर्थ है कि 73 अट्मोस्फेरिक प्रेशर पर जो हमारी गैस है और यदि ताप देखा जाए तो 31.1 degree centigrade पर जो हमारी गैस है CO2 वह क्या हो सकती है क्योंकि यह क्वाथनांक वाली लाइन है यह क्या हो सकती है द्राव में परिवर्थित हो सकती है लेकिन यदि ताप कामान 31.1 degree centigrade से जादा कर दिया जाए जो की वक्र में है ही नहीं इसका अर्थ है कि तब गैस द्रव में परिवर्थित नहीं होगी इस बात को समझे कि यदि ताप कामान 31.1 degree centigrade से अधिक कर दिया जाए तो दाब कितना भी लगा लो आप गैस संपीडित तो हो जाएगी लेकिन द्रव में परिवर्थित नहीं होगी तो यही क्या खेलाते हैं इस बिंदू के क्रांतिक ताप तथा दाप तो ताप कितना हो गया हमने का 31.1 degree centigrade और दाप कितना हो जाएगा इस बिंदू के क्रॉस पॉंडिंग यानि कि 73.0 एट्मोसफेरिक ATM तो एक क्रांतिक ताप हो दाप और क्या महत्तो है इस बिंदू का मैंने बता दिया आपको कि यदि ताप कामान 31.1 degree centigrade से अधिक कर दिया जाए तो दाप को कितना भी बढ़ा दे गैस द्रव में परिवर्थित नहीं होने वाली यह इसका महत्तो है अगला देखें D part दूसरा क्या कह रहा है minus 60 degree centigrade minus 60 degree centigrade दाप हमें दे दिया 10 atmospheric दाप पर और तिसरा हमको दे दिया है इन्होंने 15 degree centigrade 15 degree centigrade वा 56 atmospheric 56 atmospheric दापपर क्या करना है CO2 दापपर CO2 ठोस द्रव गैस मिसिक की सवस्था में होंगे तो हमें इन तीनों पर बताना है तो इसको सबसे पहले minus 70 degree centigrade ढूड़ते हैं कहां होगा देखें यहां है minus 78 और यह है minus 56 तो जो हमारे पास 70 होगा वो यहां पर कहीं पर होगा आप समझतें मेरे के बात को यह 78 है इसके आगे 70 होगा उसके आगे minus क्योंकि minus में जा रहा है न इसलिए इदर क्यों रहेगा तो 70 क्या होगा ताप यहां पर होगा और एक atmospheric यह है तो एक को में आगे बढ़ा दिया और 70 को आगे बढ़ा दिया तो अब देखिए किस अवस्था में आ रहा है तो मुझे लख रहा है साफ दिख रहा है एक को आगे क्यों लेगे और यहां 70 को ले लिया यह मैंने कौन सा लिया 70 degree centigrade minus में minus 70 degree तो किस अवस्था में आ रही है वाश्प में यानि कि जिसे हम कहा देंगे गैस अवस्था गैस या वाश्प सेकिंड minus 60 degree centigrade वादस atmospheric pressure में minus 60 का होगा देखिए यह 56 तो यहां पर था तो 60 लगवग थोड़ा सा minus 60 है इधर की और होगा चपन से इधर की और होगा तो minus 60 क्या होगा कहीं यहां पर कहीं होगा यह 56 पर minus 56 यानि कि यहां पर होगा 60 तो यहां पर आप देखिए यह है और दाब का मान केत्ना है 10 atmospheric तो यहां से हम यह उपर की और लेगे और दाब केतना है यह 5 है तो 10 कहीं यहाँ पर होगा यहाँ पर कहीं 10 होगा तो यहाँ से मैं उपर ले गया और यहाँ पर लाओं तो इन दोनों को मिलाओं तो यह वक्र यहाँ पर काट रहा है तो यहाँ हमारा कौन सा है माइनस 60 और यहाँ वाला कौन सा है 10 10 ATM तो कहां पर मिले यह दोनों? यहां पर मिल गए और यह कौन सी अवस्ता है? फो सवस्ता है, तो यानि कि यह कौन सी अवस्ता होगी? फो सवस्ता होगी तिसरी चीज, 15 degree centigrade वा 56 atmospheric पर 15 degree centigrade कौन सा होगा? 56 से इदक 20 से पहले, यानि कि यहां पर होगा यह कौन सा ताप होगया? 15 degree centigrade और दाब कितना है? 56 तो 56 हमारा यह है इन दोनों को आपस में मिलाए जाए इसको यहां से घुमा करके ले जाएं क्योंकि यह तो 20 degree centigrade पर था तो यहां से घुमा करके यहां पर ले जाएं तो यह यहां पर कटेगा कहीं पर तो 56 degree centigrade यहां और यह हमारा आगया 15 इन दोनों यह दोनों यहां पर मिलेंगे तो हम कहेंगे कौन सी अवस्ता होगी? द्रव अवस्ता होगी डाइग्राम थोड़ा सा हम कह रहें ज्यादा हो गया है तो आप एक बार डाइग्राम को देखे फिर उसके बार नया डाइग्राम बना करके फिर उसमें यह बिंदू ढूंड़िए आपको इस परस्ट दिख जाएंगे तो इस परकार से हम इस प्रश्ट को हल कर सकते हैं हमारा next question है question number 17 और यह भी CO2 के PT प्रावस्ता आरेक पर आधारित है और प्रावस्ता आरेक हमने इससे पहले भी करा था यदि कहीं पर आपको वहाँ पर कुछ डाउट्स होगा तो इस प्रश्ट में आपको और इस प्रस्ट हो जाएगा तो क्या कह रहे हैं CO2 के PT प्रावस्ता आरेक पर आधारित निम्लिकित प्रश्टों के उत्तर दीजिए पहला है एक एट्मोस्फेरिक दाप तथा माइनस साथ डिकी सिंटिक्रेट ताप पर CO2 का सम तापी सम पीडित किया जाता है क्या यह द्रव प्रावस्ता में जाएगी तो क्या का माइनस एक एट्मोस्फेरिक दाप पर और माइनस साथ डिकी सिंटिक्रेट तो दाप कितना कर लिया भी तो ही दिया एक एट्मोस्फेरिक दाप पर और ताप कितना कर लिया हमने T इसको केप्टेल पी कर लेते हैं ताप हमने रखा है इसका माइनस साटगी सेंटिगेट अब सम्तापी संपीडित का अर्थ है कि ताप तो आपने नियत रखना है और दाब का मान बढ़ाना है बढ़ाना है ये है सम्तापी संपीडित का अर्थ तो इस graph में इन दोने श्ञितियों को देखें एक तो हमें मिल गया ये वाला एक है एक तो ये है और ताप कितना है 마ेनस 6 तो माेनस 6 का होगा इन के बीच में कहीं पर होगा क्योंकि ये होगा ये माइनस 18, माइनस 56 के बीच में 60 होगा तो यहां हमने कितना ले लिया माइनस साट डिग्री सेंटीग्रेट तो ताप तो इसने का नियत रखना है अब दाब बढ़ाना है जब दाब बढ़ाएंगे तो पहले एट एक्मोस्फेरिक दाब ये है फिर दो करेंगे तीन करेंगे पांच करेंगे दस करेंगे चपन करेंगे तो जब बढ़ाते जाएंगे तो ये ग्राप का जाएगा ऐसे सीधे उपर की और जाएगा क्योंकि ताब में परिवरता नहीं हो रहा है देखे इसलिए जब आप दाब बढ़ाओगे तो क्या होगा आप देख रहे हो यहाँ पर ये किस अवस्था में थी गैस अवस्था में जैसी ये लाइन क्रॉस करके तो आप बढ़ाते जाएंगे तो जैसी ये लाइन क्रॉस होगी ये किस अवस्था में आजेगी थोस अवस्था में आएगी तो हम लेखेंगे अवस्ता में परिवर्तित हो जाएगी परिवर्तित हो जाएगी पर ध्यान रखना इसके बीच में कहीं पर भी ये द्रव अवस्ता नहीं आ रही है इसलिए सीधे गैस गैस सवस्ता से ठोस अवस्ता में बदलेगी द्रव में नहीं बदलेगी पहली बात, दूसरा क्या होता है, जब 4 एटमस्फेरिक दाब पर CO2 का दाब नियत रखकर कक्ष ताप पर सीतलन किया जाता है, तो सबसे पहले देखिए, दाब दे दिया B पार्ट में, चार एटमस्फेरिक दाब पर, अब CO2 का सीतलन कर रहे हैं, सीतलन कारता है, में बात इन रूम टेंप्रेचर को हम मानते हैं 27 दिग्री सेंटीग्रेट, अब इस पर शीतलन किया जा रहा है, यानि कि ठंडा किया जा रहा है, तो अब इस बात को समझे, 27 दिग्री सेंटीग्रेट हमारे वक्र में कहां आएगा, 20 और 31 के बीच में मान लेते हैं, यहां पर हमारा क्य आगया, 27 दिग्री सेंटीग्रेट आगया, और दाब कितना है, चार अट्मस्फेरिक दाब, तो चार अट्मस्फेरिक दाब, पांच से थोड़ा ही कम होगा, तो एक इधर के और हमने रेखा कहीं चली, और एक नीचे से उपर रेखा कहल देगे, तो क्या हो गया, यह यहां ताब 27 दिग्री सेंटीगेट है, अट दाब कितना है, 4ATM, तो ठंडा करने का अर्थ है कि रूम टेंप्रेचर से ताब यह घटा होगे, तो यह इस तरीके से वक्र आगे बढ़ेगा, वोकि दाब नियत है, यह यहां से घूमते भी इधर के और आएगा, जब तक यहां रह ठोस अवस्था में, ठोस अवस्था में परिवर्तित होगा, ऐसा हो सकता है, लेकिन ज़्यादा समय तो यह किस में रहेगा, गैसी अवस्था में रहेगा, तो मुझे लगता है यह भी समझ में आ गया होगा, अगला C है, 10 atmospheric दाब तथा minus 65 degrees centigrade दाब पर, तो C पार्ट क्या है ताब दे दिया, और दाब दे दिया, दो चीज़े दे दी, दाब दिया है हमें, 10 atmospheric दाब, minus 65 degrees centigrade, minus 65 degrees centigrade, और 10 atmospheric दाब, यह दो चीज़े हमें दे दी, पर किसी दिये गए द्रविमान की ठोस CO2 को दाब नियत रखकर, कक्ष ताब तक तप्त करने पर, तो दाब तो क्या रखना है, नियत, और तप्त का रख है, दाब बढ़ाना है, सब चीज़े साथ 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 समझते जाए आप, दाब बढ़ाना है, तप्त किया जाता है, कप्त करते समय होने वाले गुनात्मक परिवर्तनों का वर्णन कीजिए, तो क्या होगा, सबसे पहले दाब देखे, 10 atmospheric कहा है, ये 5 है, तो यहाँ पर कहीं पर होगा, ये हमने का 10 ATM है, यहाँ पर मैंने बिन्दू नोट कर लिया, और ताब कितना है, minus 65, minus 65, ये 60 के बगल में ही होगा, यहाँ पर ही कहीं होगा, यहाँ पर भी नहीं होगा, इधर कहीं होगा माल लेते हैं, तो अब इनको आपस में अब क्या कह रहे हैं ताप बढ़ाना है तो 60 डिग्री से ताप बढ़ाते वे इधर जाना है आपने तो 60 से माइनस 56, 20, 31 तो ये वक्र में ऐसी ये रेखा एक सीधी आती चली जाएगी जैसे से ताप बढ़ाएंगे तो दाप तो नियत है तो ताप बढ़ने के अनुसार ये रेखा इधर के और जाएगी तो आप देखे हो पहले ये रेखा इस बिंदू पर आई फिर ये द्रव छेतर द्रव से गैस में परिवर्थित होती है तो मुझे लग रहा है बात समझ में आ रही होगी आपको क्योंकि ये वक्र यहाँ पर ये वाला वक्र आ गया इसलिए ठोस द्रव द्रव से गैस में जाएगी last part है D part CO2 को 70 degree centigrade तक तप तथा सम ताप संपेडित किया जाता है आप friction के इसके किन गुणों के गुणों में अंतर की अपेक्षा रखते हैं कितने degree पर? 70 degree centigrade पर D part हमारे को क्या कह रहा है तो आप कितना दे दिया? 70 degree centigrade दाब नहीं दिया अब 70 degree centigrade कौन सा हुआ? ये तो 31 ही हुआ ना 31 के आगे जाकर कि यहां कहीं 70 होगा तो 70 degree centigrade पर हम इसको इस परकार से ले जाएंगे तो जब हमने आपको वक्र के बारे में समझाए था तो मैंने आपको एक बात बोली थी कि यह 31.1 पिछले प्रिश्ट में हमने इस बात पर चर्चा करी थी यह जो ताप होता है इसे हम कहता है क्रांतिक ताप और इस वाले दाब को यह हमारा होता है क्रांतिक दाब और इस वाला यह वाला ताप क्या होता है 31.1 क्रांतिक ताप तो इस वक्र के एक तरफ द्रव अवस्था है और एक तरफ क्या है गैस अवस्था तो यानि कि हम दाब बदल करके इतने ताब तक दाब को कम करके दाब बदल करके क्या कर सकते हैं CO2 को गैस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्दित कर सकते हैं साथ ही मैंने बताया था ये क्रांतिक ताप इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि यदि इसके बाद आपने ताप बढ़ाया ताप कामान ज़्यादा कर दिया तो अब आप दाप कितना भी लगाईए ये गैस द्रव वस्था में नहीं आने वाली इसलिए इसको क्रांतिक ताप क्रांतिक दाप कहते थे तो अब इसने तो ताप कितना दे दिया यहाँ पर दे दिया यह कितना है 70 degree centigrade तो ये तो क्रांतिक ताप से बहुत ज़्यादा हो गया तो इस स्थिदी में आपने ताप बहुत अदिक बढ़ा दिया अब आप दाप परिवर्थित करोगे तो ओभी गैस द्रव अवस्था में नहीं आएगी तो भली आप उसको दाप बढ़ाओगे उसका आयतन कम हो जाएगा लेकिन वो द्रव अवस्था में नहीं आएगी तो क्या लिखेंगे CO2 गैस अवस्था में रहेगी तथा द्रव अवस्था में नहीं आएगी जब आप दाप बढ़ाओगे तो आयतन कमभल हो जाएगा आयतन परिवर्थित होगा आयतन तो परिवर्थित हो जाएगा कि दाब बढ़ाओगे तो आयतन कम भेजाएगा दाब घटा हो गे तो आयतन बढ़ जाएगा लेकिन नहीं तोस गैस में अवस्था मी परिवर्थित नहीं रहेगी तो इस परकार से को कर सकते है 감사합니다